समस्कार स्वागत है आपका दान्यूस पर मैं हूँ आपके साथ शिप्राजैनी देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी 22 जनवरी को आयोध्या में भाव्यरामंदर का उद्खाटन करेंगे लेकिन काई लोगों को ये खबर पच नहीं रही है काई लोगों को इस बात से ग इसको लेकर पीज़पी के नेता सुब्रमन्यम स्वावी का बड़ा वयान साफ ने आया है उन्होंने सवाल उठाए है कि प्यम मोदी को रामला की प्रान प्रतिस्था पूजा में शामिल होने की पर्मिशन आखर कैसे मिल सकती है याही वो इस बात से नाराज है कि प्यम निशान है और उन्होंने ये भी कहा है कि प्यम ने अपनी पत्नी को त्यागा जबकि भगवान राफ ने अपनी पत्नी सीता को बच्छाने के लिए लगभग देड़ दसक बिताय और युद छेड़ा था यानि किस तरीके से प्रधान मंतुरी नरींत्र मोदी पर सुब्रम सुब्रमन्यम स्वामी हमला बोल रहे हैं प्यम मोदी की पत्नी का वो जीकर कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि प्यम मोदी ने अपनी पत्नी को छोड़ दिया था जबकि प्रभूर राफ ने माता सीता के लिए युद लड़ा ये तमाम बाते जो सुब्रमन्यम स्वामी की ओर से कही गई है जाहिर तोर पार उनकी बॉखलाहट को दिखा रही है पर मैं आपको ये बता दूँ कि जब से इस प्रान परतिस्था के लिए श्रीराम जनभूमी ट्रस्ट की ओर से देश के परधान मंत्री नरेंद्र मोधी को निमंत्रन मिला है जब से ये खबर साफ ने आई ह कि पूजा का मोका मिलना चाहिए देश के परधान मंत्री को इस राम मंत्र का उधाटन नहीं करना चाहिए तमाम विपक्ष के लीडर ने ये बात कही लेकिन अब इसी कड़ी में सुब्रमन्यम स्वामी का नाम भी चुड़ गया है आला कि मैं आपको ये बता दूं कि सुब मंत्रन नहीं मिला है और यही वज़ा है कि इस तरीके से सुब्रमन्यम स्वामी अब अपनी बोखलाट जो है वो दरसल इस तरीके से निकाल रहे हैं कि प्यम मोदी पर हमला बोल रहे हैं चुकि वो राम मंदर का उधाटन करने वाले हैं और इससे पहले वो जो आयोध्या मे एरपोर्ट का निर्मान हुआ है उसका उधाटन करेंगे तो जाहे तोर पर बीजेपी या देश के परदान मंत्री नरींत्र मोदी को इसका क्रेडिट क्यों मिल रहा है ये कही ने कहीं जहन में सवार है वो विपक्ष के है और लगातार विपक्ष इसको लेकर हमलावर नज सुब्रमन्यम स्वावी ने ये लिखा कि हम रामभक्त मोदी को अयुध्या में रामला की मूर्ती की प्रान परतिष्ठा पूजा में शामिल होने की पर्मिशन आखिर कैसे दे सकते हैं जबकि राम ने अपनी पतनी सीता को बच्चाने के लिए लगभग देड़ दसक बिता और युद्छेडा मोदी अपनी पतनी को त्याखने के लिए जाने जाते हैं फिर भी वो पूजा करेंगी तो इस पूरे माखने को सुब्रमन्यम स्वामी कहां से जोड रहे हैं यह साब तोर पर दिखाता है कि जो शिराम जनभोवी मंदर के प्रान पृतिष्ठा का जो कार चाहे वो देश के प्रधान मंत्री हो फिर चाहे वो अन्य नेता हो इसके अलावा जिन लोगों ने राम मंदर के लिए अपना बलितान दिया है उन कारसेवकों के परीजन हैं तमाम जो अलग-अलग अखाडों के सादू संथ हैं वो अमंत्रित किये गए हैं तमाम पूर्व मंत्रित किया किया है लेकिन सुब्रमन्यम स्वामी को निमंत्रन नहीं मिला जिसके चलते अब सुब्रमन्यम स्वामी इस तरीके से अपनी बोकलाहट दिखा रही है और जाहिर तोर पर निमंत्रन ना मिलने से यानि इस कार्यक्रम में ना मुलाय जाने से काफी जाधा आहत ह और यही वज़ा है कि इस तरह के बयान उनके आ रहे हैं यह सुब्रमन्यम स्वामी पहले भी कह चुके हैं कि सब कुछ प्रधान मंतुरी देख रहे हैं और इसी के साथ उन्होंने बीज़ेपी सरकार पर हाली में हमला बोला और यह कहा कि वो ना तो अकबार में उनका बयान च कहा गया तो सुब्रमन्यम स्वामी बीज़ भी कहनेता हैं लेकिन जिस तरीके से वो प्यम मोधी पर हमलावर नजर आते हैं अलगलग मुद्धों को लेकर वो सरकार पर सवाल उठाते हैं और अब जब अयुद्या में भव्यार मंदर का निर्मान हो चुका है जब रामला की प्रान परतिस्ठा होनी है 22 जनवरी 2024 वो तारीक होगी जब राम मंदर का उद्खाटन होगा और उसके बाद आम शरधालों के लिए राम मंदर खुल जाएगा आम शरधालों वहां पर दर्शन कर पाएंगे अयुद्या में विकास की एक नई इबारत गड़ी जा रहे है च चाहे फिर वो एरपोर्ट का निर्मान हो या फिर सीम योगी ने जो खोशना हाली में की कि अजोध्या में अब एक इसमारक बनेगा एक मैमोरियल बनेगा उन तमाम लोगों के नाम उस मैमोरियल पर अंकित होंगे जिन लोगों ने राम मंदर के लिए अपना सर्वोश बलि चाहे फिर रेलवे स्टेशन से लेकर राम मंदर का रासा हो हर जंगा पर कहीं ने कहीं सुईधाएं जो है वो शर्थाल्पों के लिए हो इसका विशेश ख्याल जो है वहां पर रखा जा रहा है तो कुल मिलाकर अयुध्या में इसको लेकर भव्यत तयार हैं लगातार श्र और चाहे वो सफाई हो फिर चाहे वो तयार्या हो पिर चाहे वो साजावट अयुध्या की हो एरपोर्ट का इंदு ंत्रहरुन होना है तो तमाम तयार्यان बड़े प्याने पर अश्रिया में चल रही हैं लेकिन दभू के साथ सियासत भी काफी ज़्यार है जहां कॉंकर्स पार्टी के नेता सैम पित्रोदा जिन्होंने राममंदर को लेकर अपनी बॉकलाहट दिखाई और कहा कि राममंदर राश्टे मुद्दा कैसे हो सकता है तो वही पर वामपत्थी जो दल है CPIM उनके नेता जो है वो इस कणरेक्रम में शामिल नहीं होंगे रामपत्थीष्ठा का उन्हें निमंध्रन मिला लेकिन वो इस कारेक्रम में नहीं जाएंगे यह उनकी तरफ से घोशना करती ग dealer मिया कई और नेता काहिससा नहीं होंगे कैना या इस बात को ले कर अभी भी असवां मंदिर के प्राण सवार्चों में आ ह घाते हैं तो एक अच्छा भाट वोट अपने हाथ से गवा सकते हैं ज़िक तूस टिकरंल की राजनी 13 के जरिया की गई है तो इसको लेकर भी असमंजस जो है वो कहीं न कहीं देखने को मिला है हलाकि मैं आपको यह बता हूं कि कहीं न कहीं राममंतुर को लेकर विरोध हमेशा से ही इन तमाम विपक्षी दलों का रहा है चाहे टीमसी हो चाहे वांपंथी दल हो कॉंक्रस लेकिन इतना तैह है कि सुब्रमन्यम स्वामी को निमेंध्रह नहीं मिला जिस से वो काफी आहथ है लेकिन इस कड़ी Steady पे उन्होंने एक ऐसा बयान दे दिया है जो कहीं सुब्रमन्यम स्वामी की मुष्किले बढ़ा सकता है फिलाल आपकी इस पूरे माहिने को लेकर क्या राए है हमें comment box में जरूर लिखें धन्य बात